हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं INFORMATIONAL CLASSES। आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं TEACHING APTITUDE और REASONING अन्य दक्षता के महत्वपूर्ण सवाल को डिस्कस करने वाले हैं, जो पार्ट ए में पूछा जाता है स्टेट के एग्जाम में पेपर वन टू में, उसी के पचास सवाल को डिस्कस करने वाले हैं जो सभी के लिए अनिवार्य रहता है। और सेट नंबर तीस है, अभी तक एक से उनतीस तक का सेट नहीं देखे हैं, जरूर देख लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, एक नंबर सवाल देखते हैं। और यहाँ पे एक नंबर सवाल आप देख सकते हैं दिया गया है कि, तो यहाँ पे एक नंबर सवाल क्या दिया गया है आप देख सकते हैं, दिया गया है कि छात्रों की समस्याओं को जानने के लिए आप क्या करेंगे। आप एक टीचर हैं या शिक्षक हैं और छात्रों की समस्या को जानने के लिए आप क्या करेंगे, क्या चीज़ अपनाएंगे, तो यहाँ पे आपको बतलाना है। तो देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर, तो आत्मीय संबंध बनाएंगे पहले, सबसे पहले। ये नहीं कि खुद छात्र बनकर उनकी समस्या को समझेंगे और या छात्रों की पिटाई करके उनकी समस्या को आउट कर सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं यहाँ पे हम लोग दो नंबर सवाल देख सकते हैं। दिया गया है कि छात्रों को चरित्रवान अनुशासित बनाने के लिए आप क्या करेंगे, यानी आप एक शिक्षक हैं तो छात्रों को चरित्रवान और अनुशासित बनाने के लिए क्या करेंगे। तो ऑप्शन यहाँ पे ए बी सी डी जो भी है देख सकते हैं दिया गया है। तो क्या करेंगे, उन्हें प्रशिक्षण देंगे या उन्हें अच्छे कार्य के लिए प्रोत्साहित करेंगे या स्वयं चरित्रवान और अनुशासित होंगे या उनके माता-पिता को इस दिशा में प्रयत्नशील करेंगे। तो देखिए आप उसके खुद यानी जो छात्र होते हैं आप उनके खुद रोल मॉडल होते हैं और आप ही को वो लोग फॉलो करते हैं। तो सबसे पहले ये होना चाहिए कि स्वयं आप चरित्रवान बने और अनुशासितहीन यानी अनुशासित बने तो आप ही को वो लोग फॉलो करेंगे, यानी आपके छात्र तो स्वयं चरित्रवान और, और अनुशासित होंगे तो बच्चे भी आपके हो जाएंगे चरित्रवान और अनुशासित। चलिए आगे बढ़ते हैं, दो नंबर सवाल देखते हैं यहाँ पे और तीन नंबर सवाल देखते हैं। दिया गया है कि शिक्षा के क्षेत्र में आरक्षण लागू होने से, जो आरक्षण के बारे में यहाँ पूछा जा रहा है, तो जो एजुकेशन यानी शिक्षा के क्षेत्र में आरक्षण लागू होने से क्या होता है, इसके, इसके बारे में हम लोग को डिस्कस करना है। तो क्या हो जाएगा, ये सामाजिक एकरूपता आ जाती है या सामाजिक रूप से जो पिछड़े व्यक्ति को सहायता मिलती है या शिक्षा के बीच संगति आ जाती है, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए क्या होता है कि सामाजिक रूप से पिछड़े व्यक्ति को भी सहायता मिलती है यानी आरक्षक, आरक्षण के माध्यम से, और इसका आरक्षण का यही मेन उद्देश्य भी है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं यहाँ पे हम लोग चार नंबर सवाल ये कि शिक्षण में हर व्यक्ति प्रवीण नहीं हो सकता है, आप मानते हैं कि, यानी सभी लोग अच्छे यानी उत्तम शिक्षण नहीं कर पा सकते हैं यानी कर सकते हैं या प्रवीण नहीं हो सकते हैं, तो आप एक शिक्षक होने के नाते क्या मानते हैं।
तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, शिक्षण एक कला है इसलिए, या शिक्षण का क्षेत्र बहुत व्यापक है, या शिक्षण अनुभव के द्वारा होता है, या शिक्षण एक जटिल प्रक्रिया है। तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? तो देखिए शिक्षण का जो क्षेत्र है वो बहुत व्यापक है, इसलिए शिक्षण में हर व्यक्ति प्रवीण नहीं हो सकता है, यह माना जा सकता है। चलिए आगे बढ़ेंगे और देखेंगे हम लोग पाँच नंबर सवाल। और यहाँ पे पाँच नंबर सवाल दिया गया है कि शिशु शिक्षा के संबंध में आपकी राय क्या, यानी शिशु शिक्षा के संबंध में आपका क्या राय है, इस पे बतलाना है। तो देखिए क्या हो जाएगा, स्त्रियां ही शिशुओं की अच्छी शिक्षक हो सकती हैं, कोई ज़रूरी नहीं है। शिशु शिक्षा के लिए मनोवैज्ञानिक पद्धति उपयुक्त है, ये भी कोई उतना ज़रूरी नहीं है। शिशु शिक्षा छात्रावास में ही उत्तम होगी, ये भी ज़रूरी नहीं है। शिशु शिक्षा की जिम्मेदारी माँ के ऊपर होनी चाहिए, यह बहुत ज़रूरी है। तो ये अगर होता है तो शिशु को यानी शिक्षा दिया जा सकता है और बहुत आसानी से। यहाँ पे छोटे बच्चों की बात किया जा रहा है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे हम लोग सिक्स नंबर यानी छह नंबर सवाल देखते हैं। दिया गया है कि आप देश के दिशा बदलने में किसकी भूमिका को महत्वपूर्ण मानते हैं। यहाँ पे देखिए देश यानी देश की यानी कंट्री की दिशा को बदलने के लिए किसकी भूमिका को आप सबसे अधिक मानते हैं, महत्वपूर्ण मानते हैं। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे देखिए, तो क्या उच्च विद्यालयों के शिक्षक की, या केवल शिक्षक केवल पढ़ा सकता है, या शिक्षकों को केवल छात्रों की दिशा बदल सकता है, या शिक्षकों के रचनात्मक कार्य से। तो देखिए क्या होगा कि जो शिक्षकों के रचनात्मक कार्य होते हैं इसके वजह से जो देश है उसकी दिशा बदल सकती है और यही महत्वपूर्ण उनकी भूमिका होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं और सात नंबर सवाल देखेंगे। और यहाँ पे सात नंबर सवाल देख सकते हैं, एक शिक्षक के रूप में आप किस भावना को बढ़ाने में मदद करेंगे। आप एक शिक्षक हैं तो किस भावना को आप बढ़ाने में ज़्यादा से ज़्यादा मदद करेंगे, अधिक से अधिक। तो देखिए भेदभाव की भावना को यानी भावना को ये तो हो नहीं सकता है। दूसरा ईर्ष्या की भावना को तो ये भी होगा नहीं। तीसरा है कि एक दूसरे की मदद करने की भावना को ये हो सकता है, लेकिन आते हैं ऑप्शन नंबर देखिए यहाँ पे डी दिया गया, जाति धर्म के नाम पर कोई भेदभाव ना हो, इस भावना को आप ज़्यादा से ज़्यादा यानी महत्व देंगे और बढ़ाने की कोशिश की किसी के साथ जाति के नाम पे धर्म के नाम पे उसके साथ भेदभाव ना हो, इस भावना को यानी आप नहीं होने देंगे। तो इस भावना को आप बढ़ाने की कोशिश करेंगे किसी के साथ यानी भेदभाव ना हो। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम लोग आठ नंबर सवाल देखते हैं। दिया गया है कि एक अध्यापक के विषय में आपका विचार है। यहाँ पे विषय के बारे में पूछा गया है, सब्जेक्ट के बारे में पूछा गया है, तो क्या हो जाएगा। तो देखिए उसे किसी बच्चे की किताब ले लेनी चाहिए, कोई ज़रूरी नहीं है। उसे किताब के अलावा सहायक सामग्री के साथ पढ़ाना चाहिए, हो सकता है ये। देखिए उसे बिना किसी किताब के ही पढ़ाना चाहिए, कोई ज़रूरी नहीं है, गलत है। पढ़ाने के लिए अपनी किताब खुद लानी चाहिए, कोई ज़रूरी नहीं है। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा कि उसे किताब के अलावा सहायक सामग्री के साथ ही पढ़ाना चाहिए, यानी कोई मटेरियल जरूर यूज करना चाहिए ताकि जो शिक्षण है वो और रोचक हो सके। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं यहाँ पे हम लोग नौ नंबर सवाल देखेंगे। दिया गया है कि शिक्षण कार्य में आदर्श और नैतिकता से आप क्या समझते हैं। आप एक शिक्षक हैं तो इन दोनों वर्ड से जो आदर्श होता है और नैतिकता होता है उससे आपका क्या तात्पर्य है, क्या समझते हैं, इसके बारे में आप क्या जानते हैं, बतलाना है। तो अच्छी शिक्षण व्यवस्था ये मतलब होता है, या शिक्षक और छात्रों के आदर्श और नैतिकता का बोधगम्य, या शिक्षण शिक्षक का शिक्षण कार्य में नैतिकता का समावेश, या शिक्षा को आदर्श और नैतिकता से जोड़ना। तो क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी सबसे सुटेबल आंसर होगा, शिक्षक और छात्रों के आदर्श और नैतिकता का बोधगम्य, ये सबसे ज़्यादा सुटेबल आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और दस नंबर सवाल देखते हैं। दिया गया है कि आप शिक्षण व्यवसाय को क्यों अपनाना चाहते हैं, यानी आप शिक्षक बनना क्यों चाहते हैं, ये बात बतलाना है कि आप यानी इस व्यवसाय में क्यों आना चाहते हैं, इस प्रोफेशन में आप क्यों आना चाहते हैं शिक्षण में। तो क्या हो जाएगा राइट आंसर आपको बतलाने। तो देखिए आत्मसंतुष्टि के लिए कोई ज़रूरी नहीं है, किसी भी काम को आपको आत्मसंतुष्टि मिलती है तो आप कर सकते हैं, तो ये तो होगा नहीं। दूसरा क्या है कि अपने ज्ञान को बढ़ाने के लिए कोई ज़रूरी नहीं, आप नहीं शिक्षक नहीं भी बनेंगे तो आप, आप अपने ज्ञान को बढ़ा सकते हैं। दूसरा है कि छात्रों के साथ नए नए अनुभव प्राप्त करने के लिए हो सकता है। और दूसरा कि सामाजिक प्रतिष्ठा पाने के लिए, देखिए केवल आपका सामाजिक प्रतिष्ठा पाने के लिए तो आप शिक्षक बनते नहीं हैं, तो ये भी नहीं होगा। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा कि छात्रों के साथ नए नए अनुभव प्राप्त करना और फिर नए नए चीज़ों को सीखना और सिखाना, दोनों तो ये उद्देश्य होना चाहिए आपका शिक्षण बनने का या शिक्षण व्यवसाय में आने का। चलिए आगे बढ़ते हैं, ग्यारह नंबर सवाल देख सकते हैं और यहाँ पे दिया गया है कि ग्यारह नंबर सवाल देखिए, शिक्षक को अपनी विषय वस्तु में निरंतर नए ज्ञान का समावेश करते रहना चाहिए। यानी आप जिस सब्जेक्ट के शिक्षक हैं या पढ़ाते हैं तो उसमें नए नए ज्ञान को समावेश करना चाहिए। ऐसा क्यों माना जाता है, क्यों ऐसा कहा जाता है? तो क्या छात्र कक्षा में शांत रह सके इसलिए, या वह छात्रों को नवीनतम ज्ञान दे सके, नया नया ज्ञान दे सके, या छात्र शिक्षक की योग्यता का लोहा मानने या अध्यापक का ज्ञान बढ़ सके। तो देखिए क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर कि वह छात्रों को नवीनतम ज्ञान दे सके, यानी नए नए ज्ञान दे सके, इसलिए नए ज्ञान का समावेश करना बहुत ज़रूरी होता है, एक शिक्षक के रूप में आपको करना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हम लोग बारह नंबर सवाल, और यहाँ पे बारह नंबर सवाल देख सकते हैं, दिया गया है कि छात्रों में श्रम के महत्व के विकास हेतु, यानी छात्रों में श्रम के महत्व के विकास हेतु आप एक शिक्षक हैं तो क्या करेंगे, इसको बतलाना है। तो देखिए शिक्षक को स्वयं श्रम करना चाहिए या छात्रों को श्रमजीवी लोगों का उदाहरण देना चाहिए, या छात्रों के समय समय पर श्रम करने का अवसर देना चाहिए, या श्रम के महत्व पर भाषण देना चाहिए। तो देखिए जब तक उनको खुद मौका नहीं मिलेगा, अवसर नहीं मिलेगा, प्राप्त नहीं होंगे यानी श्रम करने के लिए, तब तक उस महत्व को कैसे जानेंगे। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, छात्रों को समय समय पे श्रम करने का अवसर देना चाहिए, इससे उस महत्व को वो समझेंगे और ये होना चाहिए, यानी तभी उस उनमें श्रम का विकास हो सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे तेरह नंबर सवाल देख सकते हैं, दिया गया है कि कोई भी देश तभी बड़ा बन माना जाएगा जब, कोई भी देश तभी बड़ा माना जाएगा जब क्या होगा, दूसरे देशों की अपेक्षा उसके पास अधिक शक्ति हो, या देश के अधिक से अधिक लोग राष्ट्रवादी और शिक्षित हो, या धार्मिक कट्टरता हो, या उस देश में नए नए आविष्कार होते हों। तो इसका क्या राइट आंसर हो जाएगा। देखिए देश के अधिक से अधिक लोग राष्ट्रवादी और शिक्षित हो यानी एजुकेटेड हो, तभी वह देश सबसे बड़ा माना जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं यहाँ पे हम लोग चौदह नंबर सवाल दिया गया है कि अगर कोई आपकी आलोचना करता है तो आप क्या करते हैं। मान लीजिए कोई आपका आलोचना करता है, आपकी बुराई करता है, तो आप क्या करेंगे, इसका मतलब आंसर देना है। तो उसकी भी आलोचना करेंगे, ये आप नहीं करेंगे। दूसरा, आलोचना करने वालों को पसंद नहीं करेंगे। दूसरा, कोई मेरी बुराई करे मगर मैं किसी की बुराई नहीं करता हूँ या उसके बारे में बुरा नहीं सोचते हैं। तो कोई ज़रूरी नहीं है कि बुरा नहीं सोचते, लेकिन आप अच्छा बनेंगे। ये नहीं कि जो दूसरे लोग बुरे काम कर रहे हैं तो आप भी बुरा काम करेंगे, ऐसा नहीं होना चाहिए एक शिक्षक होने के नाते। तो कोई मेरी बुराई करे मगर मैं किसी का बुराई नहीं चाहता हूँ या नहीं करता हूँ, ये भावना आपके अंदर होना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं यहाँ पे हम लोग पंद्रह नंबर सवाल देख सकते हैं। दिया गया है कि जब आप कार्य आरंभ करते हैं तो किस विषय पर अधिक सोचते हैं, यानी किस पे सबसे अधिक सोचते हैं, किस पहलू पे आप ज़्यादा से ज़्यादा समय व्यतीत करते हैं, तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? तो कार्य की प्रकृति और योजना पे, या कार्य में लगने वाले समय या योजना पर, या कार्य की सरलता और असफलता पर, या उपरोक्त में से सभी। तो देखिए यहाँ पे ये ये ऑप्शन गलत है, तो ये इस तरह से तो उपयुक्त सभी नहीं होगा, तो ये भी गलत हो जाएगा। रही बात ए और बी, तो देखिए समय और योजना पे ये नहीं, सबसे अच्छा जो होगा वो कार्य और प्रकृति योजना पे आप सबसे ज़्यादा अधिक समय व्यतीत करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, सोलह नंबर सवाल देखते हैं। दिया गया कि सच्चे मार्ग पर चलने के लिए आप किन किन लोगों का अनुसरण करेंगे, यानी खुद आप अच्छे मार्ग पे, सच्चे मार्ग पे चलना चाहते हैं तो किनका अनुसरण करेंगे, किनको फॉलो करेंगे आप, तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? तो देश के नेताओं को कोई ज़रूरी नहीं है, आज के नेताओं को आप देख सकते हैं, सभी अच्छे व्यक्तियों का या महापुरुष के आदेशों का आदेश मानना कोई ये बड़ी बात नहीं है, बहुत लोग आदेश दिए हैं लेकिन आप कौन मानता है, तो ये भी नहीं हो सकता है। दूसरा देश के शिक्षाविदों का, तो यहाँ पे देखिए या तो बी या तो डी हो जाएगा, लेकिन ये भी नहीं हो सकता है, यानी ऑप्शन नंबर ये आपका क्या हो जाएगा, डी भी नहीं हो सकता है ऑप्शन नंबर, यानी सभी अच्छे व्यक्तियों का, जो भी अच्छे व्यक्ति हैं उस उनको आप फॉलो करेंगे, उनकी बातों को मानेंगे जो अभी प्रेजेंट में है, तो आप अच्छे मार्ग पे चल सकते हैं, चलने की संभावना है। तो ऑप्शन नंबर इसका क्या हो जाएगा, यानी बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं यहाँ पे हम लोग सत्रह नंबर सवाल दिया कि यदि आपके प्रशिक्षण हेतु भेजा जाए तो आप वहाँ आप क्या करेंगे, यानी क्या कैसा माहौल बनाएंगे, क्या करेंगे नहीं करेंगे, सब बतलाना है। तो क्या हो जाएगा, तो देखिए शिक्षक से मिलजुल कर अपना काम निकाल लेंगे, नहीं गलत। अपने अनुभव वहाँ के शिक्षकों को देंगे, आप प्रशिक्षण लेने गए हैं तो ये भी नहीं हो सकता है। शिक्षकों से केवल प्रश्न पूछेंगे, नहीं। शिक्षण की नई नई विधियाँ सीखेंगे, आप सीखने गए हैं, प्रशिक्षित होने गए हैं तो आप नई नई विधियों को सीखेंगे, तो ऑप्शन नंबर इसका डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं यहाँ पे हम लोग अठारह नंबर सवाल दिया गया है कि किसी छात्र में असामाजिक गुण दिखता है तो आप सोचते हैं कि ऐसा क्या कारण है कि ऐसा है, असामाजिक गुण की बात किया जा रहा है। तो देखिए शिक्षकों से मिलजुल कर अपना काम निकाल लेंगे, या अपने शिक्षक वहाँ यानी शिक्षकों को देंगे, या केवल, तो देखिए यहाँ पे क्या हुआ है कि ये जो यहाँ पे सभी ऑप्शन दिए हैं वो गलत है, क्योंकि ये टाइपिंग से मिस्टेक हो गया है। चलिए इसका हम लोग नेक्स्ट वीडियो में इस क्वेश्चंस को हल करेंगे ज़रूर। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, क्योंकि इसका जो ऑप्शन दिए गए हैं वो यहाँ पे टाइपिंग के द्वारा मिस्टेक कर दिया गया है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं और देखते हैं यहाँ पे हम लोग उन्नीस नंबर सवाल दिया गया कि बच्चों को कहानी सुनाकर पढ़ाना चाहिए, आपका विचार है कि, यानी बच्चों को कहानी सुनाकर पढ़ाना चाहिए, आपका क्या विचार है, इसके बारे में आप क्या मानते हैं, क्या सोचते हैं, ये बतलाना है। तो कहानी बच्चों के मस्तिष्क को केंद्रित करती है, कहानी शिक्षण कार्य नियंत्रित करती है, या कहानी बच्चों के सीखने में अधिक सक्षम क्रियाकलाप है, या कहानी विषय को रोचक बनाती है। तो देखिए जो है ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि जो कहानी होती है बच्चों के मस्तिष्क को केंद्रित करती है, यानी उनका ध्यान एकाग्र कर लेती है, पूरी एक तरह कर देती है, एक तरफ कर देती है, एक जगह पे कर देती है। और आप जब पढ़ाना शुरू करेंगे तो कुछ भी सिखाना चाहेंगे तो आप आसानी से सिखा सकते हैं, क्योंकि उनके आप क्या करेंगे, उनको कनेक्ट कर लेंगे अपने बातों से। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे हम लोग बीस नंबर सवाल देखते हैं। दिया गया है कि जिन छात्रों के माँ बाप नहीं हैं तो आप क्या करेंगे? तो उनकी मदद के लिए प्रिंसिपल से सिफारिश करेंगे, या देख सकते हैं यहाँ पे उन्हें सहानुभूति देकर प्रसन्न रखेंगे, या उन्हें कक्षा में आगे बैठाएंगे, या माँ बाप की तरह उनको प्यार देंगे। तो ये सिफारिश भी नहीं करेंगे, आगे बैठाने की कोई ज़रूरत नहीं है और आप तो माँ बाप बन नहीं सकते हैं। तो क्या हो जाएगा, उन्हें सहानुभूति देकर प्रसन्न रखने की कोशिश आप जरूर कर सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं यहाँ पे हम लोग इक्कीस नंबर सवाल दिया गया है कि प्रतिभा संपन्न छात्र का स्वप्न सदैव एक शिक्षक बनना होता है, इसके बारे में आपका मत है क्या? यानी जो प्रतिभा संपन्न व्यक्ति होते हैं वो, यानी छात्र होते हैं वो सदैव, यहाँ पे देखिए सदैव शिक्षक ही बनना चाहते हैं। तो आप एक शिक्षक होने के नाते इसके ऊपर आपका विचार क्या है, ये बात बतलाने हैं। तो देखिए क्या हो सकता है, पूर्णतः सही है, नहीं हो सकता है, पूर्ण रूप से सही नहीं है, अनिश्चित है ये भी नहीं कहा जा सकता है, गलत बिल्कुल है ये भी नहीं कहा जा सकता है, अंशतः सही है यानी हद तक ठीक ठाक है यानी कहा जा सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे हम लोग बाईस नंबर सवाल देखते हैं। दिया गया है कि समय चक्र के विषयों के वितरण का क्या आधार होना चाहिए। ये सवाल आया भी था, शायद 2011 के जो स्टेट हुआ था उसमें पूछा भी गया था। तो आप ध्यान देंगे कि समय चक्र के विषयों में के वितरण का क्या आधार होना चाहिए। तो क्या होना चाहिए, छात्रों की रुचि का आधार होना चाहिए, कोई आधार नहीं होना चाहिए, कोई आधार नहीं होना चाहिए तो गलत है। विषयों की कठिनाइयों का आधार हो, का यानी आधार होना चाहिए या विद्यालय की सुविधा अनुसार। तो दो तो कट जाएगा क्योंकि ये तो देखिए यहाँ पे या तो ऑप्शन ए नहीं तो सी इसका राइट आंसर हो सकते हैं। तो देखिए सबसे आंसर जो सुटेबल होगा तो कठिनाइयों यानी रुचि के अनुसार नहीं, सबसे अच्छा कि कठिनाइयों जो विषय की कठिनाई है उसके अनुसार होना चाहिए।
तो ज़्यादा सही रहेगा। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, तेईस नंबर सवाल देखते हैं। दिया गया है कि हमारी वर्तमान शिक्षा प्रणाली शिक्षित बेरोजगार बढ़ाने वाली प्रणाली है, क्योंकि आज के जो आज आप देख सकते हैं कि बहुत लोग शिक्षित हैं लेकिन फिर भी बेरोजगार हैं। तो यह इसी के ऊपर ये क्वेश्चंस बनाया गया है, क्यों है यह प्रणाली, क्यों ऐसा है और इसका मतलब क्या हो सकता है या क्या कारण हो सकता है। तो तेईस का हमको आंसर बतलाना है। तो क्या शिक्षा के लॉर्ड मैकाले की नीतियों पर आधारित है इसलिए, या शिक्षा के मात्र सैद्धांतिक ज्ञान ही दिया जा सकता है, या शिक्षा व्यवसाय उन्मुखी नहीं है, या उपरोक्त में से सभी। तो यानी तेईस का क्या हो जाएगा, तो देखिए यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर बतलाना है। तो शिक्षा जो है व्यवसाय उन्मुखी नहीं है, उन्मुखी नहीं यानी तो ये ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा यानी सी। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं यहाँ पे हम लोग चौबीस नंबर सवाल देखते हैं। दिया गया है कि छात्रों में श्यामपट्ट कार्य को आकर्षक बनाने हेतु निम्नलिखित में कौन सा अधिक उपयोगी होगा। यहाँ पे श्यामपट्ट यानी ब्लैक बोर्ड वर्क के बारे में बात पूछा जा रहा है, तो क्या होगा अध्ययन यानी अधिक से अधिक उपयोगी होगा। तो चौबीस का आंसर बतलाना है तो क्या हो जाएगा, अच्छे लेख और श्यामपट्ट कार्य के महत्व पर भाषण देना, भाषण देने वाली बात तो हमेशा गलत होता है। उसके बाद सभी छात्रों को समय समय पर श्यामपट्ट पर अभ्यास कराना, ये कोई ज़रूरी नहीं है कि सभी को अभ्यास कराया जाए, तो ये भी गलत हो जाएगा। चलिए, शिक्षक का स्वयं श्यामपट्ट पर कार्य करना ये हो सकता है। दूसरा, अच्छे लेख वाले पत्र का उदाहरण देना, तो यहाँ पे श्यामपट्ट का बार यानी बात चल रहा है तो यहाँ पत्र का तो होगा नहीं, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं यहाँ पे हम लोग दिया गया है पच्चीस नंबर, छात्रों में स्काउट के प्रशिक्षण के लाभ पर आपके विचार हैं। जो ये स्काउट के प्रशिक्षण दिया जाता है इसके बारे में आपको मतलब आप क्या सोचते हैं, क्या मानते हैं, आपका क्या विचार है, क्या मत है, ये बतलाना है। तो क्या हो जाएगा, तो देखिए छात्रों में सेवा की भावना विकसित किया जा सकता है, बिल्कुल। छात्रों में कम खर्च करने की आदत का विकास किया जाता है क्योंकि डिसिप्लिन सिखाया जाता है, तो ये भी सही है। छात्रों में सच बोलने की क्षमता का विकास किया जाता है, बिल्कुल। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी उपरोक्त में से सभी। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं यहाँ पे हम लोग छब्बीस नंबर सवाल दिया गया है। देख सकते हैं कि विद्यालय में छात्रों की प्रेरणा हेतु आप निम्न में से क्या करना चाहेंगे। प्रेरणा की बात किया जा रहा है, क्या करना चाहेंगे, तो यानी 26 का आंसर बतलाना है। तो प्रेरित लोगों का उदाहरण देंगे, उदाहरण देने की कोई ज़रूरत नहीं है। छात्रों को पारितोषिक वितरण कोई ज़रूरत नहीं है। छात्रों में प्रतिस्पर्धा की भावना का विकास करेंगे या प्रेरणा के महत्व पर भाषण वाले हम बोले थे काट देना है, गलत होता है। तो यहाँ पे बच गया हमारा सी, यानी छात्रों में यानी क्या प्रतिस्पर्धा की भावना को यानी बढ़ाना, विकास करना, यही सुटेबल इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं सत्ताईस नंबर सवाल दिया कि जो धन संपन्नता चाहते हैं बेहतर है कि वे अध्यापक न बने, आपकी इस संदर्भ में क्या राय है? यानी जो अधिक से अधिक धन कमाना चाहते हैं, सुख शांति चाहते हैं, तो यह मतलब कथन दिया गया है कि वो अध्यापक न बने तो सही है, क्योंकि अध्यापक बनने में ऐसा आप नहीं हो सकता है संभव। तो आप एक शिक्षक होने के नाते इस कथन के बारे में आपका विचार क्या है, आप क्या मानते हो? तो बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, ये भी गलत है। आंशिक रूप से कहा जा सकता है, नहीं। सामान्यतः ऐसा ही होता है, गलत, बिल्कुल गलत है, ऐसा कहीं कुछ नहीं होता है। एक आप शिक्षक हैं तो आपने व्यवसाय को मतलब इस नज़रिए से तो आप नहीं देख सकते हैं, तो बिल्कुल गलत है, ऐसी कोई बात नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अट्ठाईस नंबर सवाल दिया गया है कि यदि शिक्षा को व्यवसाय उन्मुखी बनाया जा सके तो क्या होगा। अभी हम लोग शिक्षित बेरोजगारी पे भी डिस्कस किए थे, तो क्या हो सकता है? तो यहाँ पे ऑप्शन आप देख सकते हैं, दिया गया है कि समय और धन का सदुपयोग होगा, राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था में सुधार होगा और छात्रों के अध्ययन के प्रति रुचि बढ़ेगी या बेरोजगारी में कमी आएगी। तो यहाँ देखिए व्यवसाय से पूछा गया है, यानी रोजगार से। तो जब रोजगार मिलेंगे तो क्या होगा, सीधी सी बात है कि बेरोजगारी में कमी आएगी। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं यहाँ पे उनतीस नंबर सवाल दिया गया है कि एक वह है क्या, वह है जो अन्य विशेषताओं के अतिरिक्त अनिवार्य रूप से सम्मिलित करती है। यानी बहुत सारी विशेषताएं तो शामिल होती ही रही होती ही हैं उस पाठ्य पुस्तक में, लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो सम्मिलित होना चाहिए। तो क्या शिक्षकों को निर्देश या शिक्षक यानी परीक्षकों के, के निर्देश या बहुत से गृह कार्य का आभास अभ्यास या प्रकरणों की सूची, तो एक अच्छा पुस्तक उसी को माना जाएगा जो शिक्षक के लिए भी निर्देश को शामिल करे। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं यहाँ पे हम लोग तीस नंबर सवाल दिया गया है कि छात्रों को यानी छात्रों को मूल्यों की शिक्षा देना आवश्यक है, क्योंकि मूल्यों की शिक्षा क्यों देना आवश्यक है छात्रों को, इससे क्या हो सकता है? तो देखिए इससे उनका बौद्धिक विकास होगा, या यह भी एक शिक्षा है, या उनमें सद्गुणों के प्रति आस्था और सजगता बढ़ेगी, या माता-पिता प्रसन्न होंगे। क्या हो जाएगा, उनमें सद्गुणों के प्रति आस्था और सजगता बढ़ेगी। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं यहाँ पे हम लोग इक्कीस इकतीस नंबर सवाल देखेंगे और यहाँ पे आप देख सकते हैं दिया गया है कि भिन्न शब्द को चुनना है हम लोगों को, क्या इसमें से जो भी है भिन्न शब्द चुनना है, तो समाजशास्त्री, अर्थशास्त्री, तंत्रिका विज्ञानी। तो क्या है कि देखिए यहाँ पे भिन्न एक ही शब्द है जो है शिक्षा शास्त्र शास्त्री, ये सभी इसके अंतर्गत आ जाते हैं, शिक्षा शास्त्र के अंतर्गत ये तीनों आते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और बत्तीस नंबर सवाल देख सकते हैं। यहाँ पे बत्तीस नंबर आप सवाल देख सकते हैं, दिया गया कि अलग शब्द चुनना है। यहाँ पे जो भी है अलग शब्द, तो देखिए यहाँ पे एक सीरीज चला है सभी वर्ड में जो भी लेटर दिए गए हैं। तो देखिए जो यहाँ पे लेटर दिया गया है नहीं, तो इसमें पहले यानी ए ऑप्शन में क्या हुआ कि फोर यानी प्लस फोर, उसके बाद वन, और उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे फिर प्लस फोर किया गया है। वहाँ पे आगे बढ़ेंगे और देख सकते हैं, सॉरी यहाँ पे मिस्टेक हो गया, और देखते हैं, चलिए देखते हैं बत्तीस को दोबारा देखते हैं, उस समय मिस्टेक हो गया था। देखिए क्या किया गया इसमें, देखिए पहले वाले ऑप्शन में क्या किया गया, यहाँ डी में क्या जोड़ा गया है पाँच, तो आपका क्या आ जाएगा, आई आ जाएगा। आई में पाँच जोड़ते हैं तो आपका एस आ जाएगा, यानी आई में एन आ जाएगा, एन में पाँच जोड़ते हैं तो एस आ जाएगा, यानी फाइव प्लस फाइव प्लस और फाइव प्लस किया गया है। फिर वैसे ही यहाँ पे बी में आएंगे तो आप देख सकते हैं दिया गया है फाइव प्लस किया गया है, उसके बाद सिक्स किया गया है और उसके बाद फोर किया गया है, तो यहाँ पे भिन्न हुए। लेकिन सी में भी फिर वैसे ही किया गया है फाइव प्लस, उसके बाद फाइव प्लस फाइव प्लस किया गया है, यानी ये दोनों सेम है, ये भिन्न दिखाई दिया, यानी ए और सी जब सेम हो गया तो डी भी सेम ही होगा। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि इस सीरीज को ये फॉलो नहीं करता है, तो यही इसका राइट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं तैंतीस नंबर सवाल, और यहाँ पे देख सकते हैं सेम टू सेम ऐसे ही सवाल आया था दो हज़ार ग्यारह के एग्जाम में स्टेट के। तो यहाँ पे निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश के अनुसार सजाना है, तो यानी पहले नंबर पे कौन आएगा, उसके बाद कौन आएगा, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं तो सबसे पहले नंबर पे आपका ईच आ जाएगा, आप देख सकते हैं। दूसरे नंबर पे आपका आएगा ईगल, यानी ई जी जो भी ईगर, उसके बाद ईगल आ जाएगा आपका, उसके बाद आपका क्या आ जाएगा अर्ली, अर्ली आ जाएगा, यानी उसके बाद आपका अर्थ आ जाएगा, ये सीरीज बनेगा। तो इस प्रकार आप देखेंगे तो हमारा राइट आंसर यानी किसका तैंतीस नंबर का क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं यहाँ पे सार्थक क्रम सजाना है, हम लोगों को सार्थक क्रम में सजाना है। तो यानी सबसे पहले कौन आएगा, उसके बाद कौन आएगा, ये बात बतलाना है। तो सबसे पहले आपको मालूम है कि क्या होता है, तो शिशु, तो ये एक नंबर ये हो जाएगा। उसके बाद क्या होता है कि बालक, तो ये दो नंबर हो जाएगा।
और उसके बाद क्या होता है किशोर, तो ये तीन नंबर, उसके बाद क्या होता है प्रौढ़, तो ये चार नंबर, और ये बच गया जो पाँच नंबर। तो ऐसे ही हमारा ऑप्शन मिलेगा, जो मिलेगा वही हमारा राइट आंसर हो जाएगा। तो देख सकते हैं ये वाला जो ऑप्शन है वो हमारा कौन सा मिल रहा है, तो यानी चौंतीस का क्या हो जाएगा राइट आंसर, तो सी देख सकते हैं सेम टू सेम जैसे मैंने लिखा है यहाँ पे वैसे ही मिल रहा है, तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। आप भी बनाकर देख सकते हैं। अगर आपको किसी भी प्रश्न के आंसर पे डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में बतला सकते हैं, अपना भी विचार व्यक्त कर सकते हैं। आखिर होगा वो आंसर तो क्यों होगा आप भी बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं यहाँ पे हम लोग क्या पैंतीस नंबर सवाल देख सकते हैं दिया गया है यहाँ पे कि यहाँ पे देख सकते हैं एक सीरीज चला हुआ है फिर, तो इस क्वेश्चन मार्क के स्थान पे क्या होगा। तो देखिए यहाँ पे ए में क्या जोड़ा गया है पाँच, तो एफ आ गया, और एफ में सिक्स जोड़ा गया है तो एल, और एल यानी एल में और फिर एल में क्या जोड़ेंगे तो आ जाएगा। तो देखिए जब सिक्स जोड़ा गया यानी पाँच जोड़ा गया और सिक्स यानी छः जोड़ा गया तो सात जोड़ेंगे, इसके बाद तो सात जोड़ेंगे तो हमारा एस आ जाएगा एल में। चलिए अब उसके बाद वैसे ही फिर इन इसमें भी बी में पाँच जोड़ेंगे तो जी, और जी में सिक्स जोड़ेंगे तो एम, और एम में क्या सात जोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा आपका टी आ जाएगा। उसके बाद वैसे ही फिर बढ़ते हैं तो डायरेक्ट हम लोग यानी एन में अगर यानी ऐसे जोड़ते हैं फिर एन में जोड़ेंगे सात तो हमारा क्या आ जाएगा यू आ जाएगा। तो एस टी यू, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सकते हैं यहाँ पे एक सीरीज चला हुआ है तो क्या हुआ है कि देखिए यहाँ पे तीन में बारह जोड़ा गया है, उसके बाद बीस जोड़ा गया है, उसके बाद देख सकते हैं क्या जोड़ा गया, अट्ठाईस जोड़ा गया है, यानी इसमें आठ और आठ आठ का अंतर हुआ है। तो अब इसमें हम लोग आठ जोड़ देंगे तो छत्तीस जोड़ेंगे अगर अंतिम वाले में, और तिरसठ में अगर छत्तीस जोड़ देते तो हमारा आंसर आ जाएगा तो नौ और नौ, तो निन्यानवे इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि ये जो जोड़े गए थे उनमें आठ आठ वृद्धि करके जोड़ा गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं यहाँ पे हम लोग सैंतीस नंबर सवाल देख सकते हैं। दिया गया है कि यदि इसको ऐसे लिखा जाता है, इस वर्ड को ऐसे लिखा जाता है, तो इस वर्ड को कैसे लिखा जाता है। तो देखिए यहाँ पे क्या किया गया कि सबका एक कोड दिया गया, यानी ओ के लिए सी दिया गया है, आर के लिए यहाँ बी दिया गया है, जी के लिए डी दिया गया है, यानी कोड बना दिया गया है। फिर इसमें भी ओ के लिए यहाँ पे कोड दे, देख सकते हैं दिया गया है, वैसे ही तो कोड दिया गया, तो इन सभी लेटर का कोड क्या हो जाएगा आपको बतलाना है। तो आप अगर बना सकते हैं इस वीडियो को रोक कर भी, चलिए मैं आपको बतला देता हूँ। तो सैंतीस का क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर, तो ऑप्शन नंबर सी, अगर आप सभी कोड को मिलाएंगे तो आपका मिल जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही ध्यान से आप देखेंगे इस सवाल को, यदि इसका ये मान है तो इसका इतना, तो इसका कितना होगा। तो यहाँ पे आपको देखने की ज़रूरत है कि क्या किया गया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं अगर रियल में देखा जाए तो ए का मान होता है वन, लेकिन यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स दिया है, यानी अपने अपोजिट वाले लेटर का मान दिया गया है तो उसके बाद जोड़ दिया गया है। तो ठीक उसी प्रकार हम लोग अगर इसका भी मान देखकर और लिख देंगे तो हमारा राइट आंसर यानी अड़तीस का राइट आंसर हमारे मिल जाएगा। तो देखिए यहाँ पे सी का मान होता है थ्री, लेकिन इसका अपोजिट लेटर क्या होता है, एक्स होता है, तो उसका मान चौबीस होता है। फिर ए का मान तो अभी यहाँ पे देख सकते हैं ट्वेंटी सिक्स दिया गया है, तो ट्वेंटी सिक्स जोड़ देंगे। और टी का मान होता है बीस, लेकिन इसके अपोजिट लेटर का मान हमको देना है तो उसका क्या हो जाएगा, जी। तो इन सभी को हम लोग जोड़ देंगे तो हमारा फिफ्टी सेवन राइट आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन में देख सकते हैं बी नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं दिया गया है कि नीचे दिए गए शब्द के अक्षरों का प्रयोग करके कौन सा शब्द नहीं बनाया जा सकता है, कौन सा शब्द है जो नहीं बनेगा। तो उनचालीस का क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बीस का राइट आंसर हो जाएगा। देख सकते हैं इसमें कोई लेटर है जो इसमें नहीं है, तो एच है, यहाँ पे आप देख सकते हैं एच जो है इसमें कहीं किसी जगह पे नहीं है, तो एच इसमें दिया गया है, तो इस प्रकार यही वर्ड नहीं बनेगा, बाकी शब्द यानी जो लेट जो वर्ड हैं वो बन जाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, चालीस नंबर सवाल देख सकते हैं और यहाँ पे देख सकते हैं वर्ड यानी ब्लड रिलेशन से पूछा गया है कि बी का भाई ए है, डी का पिता सी है और बी की माता ई है और ए और डी जो भाई हैं तो ई और सी से क्या संबंध है। तो इस सवाल को आप रोकेंगे, आसानी से समझेंगे, बनाएंगे। चलिए मैं आपका आंसर बतला देता हूँ इसका। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी, यानी हो जाएगी पत्नी। चलिए ई और सी का संबंध। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं यहाँ पे हम लोग फोर्टी वन नंबर ए यानी बी ए से बड़ा है परंतु सी से छोटा है, ई डी से छोटा है परंतु ए से बड़ा है, तो यहाँ पे ई, तो यदि सी की आयु डी से छोटी यानी सी भी डी से छोटा है और डी से क्या बड़ा है, ई बड़ा है, तो आप देख सकते हैं कि यानी अब तो यहाँ सी भी इसके नीचे आ गया, बाकी और ये सब इन दोनों से बड़ा तो सी है, यानी ए से और बी से भी, तो सभी लोग नीचे ही आ रहे हैं। तो इसमें अब पूछा कि आयु में सबसे बड़ा कौन है, तो ई ही सबसे ऊपर है, तो ई इसका राइट आंसर हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आप भी अगर नहीं समझें तो फिर से आप समझ सकते हैं और बना सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं यहाँ पे यानी बयालीस नंबर सवाल दिया गया है कि यदि ममता पश्चिम की ओर चौदह किलोमीटर चलती है, फिर दाहिने मुड़कर चौदह मीटर चलती है और अपने बाएँ दस मीटर चलती है मुड़कर और बाएँ मुड़कर फिर पंद्रह यानी चौदह मीटर चलती है तो अपनी जो प्रारंभिक बिंदु है उस और उसकी जो वर्तमान स्थिति है वो उसमें कितने दूरी है? तो ये बात हमको बतलाना है तो क्या हो जाएगा? तो हम लोग अगर बनाते हैं तो चलिए बना देते हैं इसका डायग्राम। तो पश्चिम की तरफ़ चलती है तो यानी इधर चलती है। फिर क्या होता है कि ये कितना यानी ये चौदह मीटर चलती है। उसके बाद क्या होता है कि वो बोलता है कि दाहिने की तरफ़ यानी ऊपर की तरफ़ चलती है और फिर कितना चलती है वो? चौदह मीटर। फिर क्या बाएँ की तरफ़? तो ये वाला दस मीटर चलती है। फिर उसके बाद बाएँ तरफ़ यानी नीचे की तरफ़ यहाँ पे चली जाती है चौदह किलोमीटर। तो अब बोल रहा है कि इस बिंदु से इस बिंदु की दूरी कितनी है? तो देखिए ये सब सेम है, ये भी इतना है चौदह, ये भी चौदह बराबर है, यानी इसी के यहाँ ये वाला भाग हमको निकालना है। तो जो ये वाला भाग है वही ये वाला भाग है, यानी दस हो जाएगा ये भी, और इधर ऑलरेडी चौदह है तो दस प्लस चौदह जोड़ लेंगे तो हमारा ट्वेंटी फोर आ जाएगा और यही इसका राइट आंसर भी हो जाएगा, यानी इस यहाँ से लेकर और यहाँ तक की दूरी जो है चौबीस किलोमीटर हो जाएगा, तो यानी मीटर में होगा, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं तैंतालीस नंबर सवाल दिया गया है कि यहाँ पे जो जिन जिस प्रकार इन दोनों में संबंध है उसी प्रकार इसमें किसके साथ संबंध होगा, तो क्या किया गया है आप देख सकते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा जूम करके देख लेते हैं कि यहाँ पे एफ का मान होता है सिक्स और जे का मान होता है टेन, तो प्लस फोर किया गया है। फिर एच का मान होता है आठ और एल का मान होता है बारह, तो यानी प्लस फोर किया गया है। ई का मान होता है पाँच और आई का मान होता है नौ, यानी प्लस फोर किया गया है, तो इसमें भी प्लस फोर होगा, यानी जी का सात और के का मान ग्यारह, तो यानी प्लस फोर किया गया है, यानी सब में चार चार जोड़ा गया है। तो इन सभी में हम लोग चार चार जोड़ देंगे तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा। तो पी का मान होता है सोलह और इसमें हम लोग चार जोड़ेंगे तो बीस आ जाएगा, यानी टी। आर का मान होता है अट्ठारह और चार जोड़ेंगे तो बाईस यानी वी, और ओ का मान कितना है पंद्रह और चार जोड़ेंगे तो उन्नीस यानी उन्नीस यानी एस आ जाएगा। और क्यू का मान होता है सत्रह और इसमें चार जोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा, यानी इक्कीस आ जाएगा, यानी यू होता है। तो अब देख सकते हैं ऑप्शन नंबर ए हमारा मैच कर रहा है, तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं चौवालीस नंबर सवाल दिया कि गुप्तचर मुखबिर का जिस प्रकार संबंध है उसी प्रकार ये इसका किससे संबंधित। तो देखिए गुप्तचर जो होता है वो मुखबिरी करता है, तो संवाददाता क्या करता है, तो समाचार करता है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर यानी फोर्टी फोर का सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं यानी पैंतालीस नंबर सवाल दिया कि यदि किसी माह की छः तिथि को मंगलवार है, यहाँ पे छः तिथि मंगलवार है, तो उसी माह की चौबीस तिथि को क्या होगा, यानी तारीख को क्या होगा, तो आपको देखना है कि इसके बीच के जो दिन है उसको हम लोग पहले निकाल लेते हैं। तो चौबीस में से सिक्स माइनस कर देंगे तो अठारह दिन हो जाएगा। और क्या करेंगे, इसको हम लोग सात से भाग दे देते हैं तो क्या हो जाएगा, चार शेष आएगा। और मंगलवार में हम लोग चार जोड़ देते हैं, यानी मंगलवार प्लस फोर, तो हमारा क्या आ जाता है, शनिवार। तो यहाँ पे शनिवार इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, आप बनाकर देख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं यहाँ पे हम लोग फोर्टी सिक्स नंबर सवाल कि निम्नलिखित खाद्य पदार्थों में से किसमें लोहे की मात्रा अधिक होती है, सबसे अधिक होती है यानी फोर्टी सिक्स का तो सेब, ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं दिया गया यानी फोर्टी सेवन नंबर, मानव शरीर में सबसे अधिक मात्रा में कौन सा तत्व पाया जाता है, सबसे अधिक कौन सा तत्व पाया जाता है, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, सी यानी लोहा पाया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और फोर्टी एट नंबर सवाल दिया कि भारत में सर्वप्रथम प्रसारण किसने शुरू किया था, तो किसने शुरू किया है तो क्या हो जाएगा, यानी मुंबई प्रदेश की सरकार ने सबसे पहले ये प्रसारण शुरू किया था। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे दिया गया है यानी क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य का अनुपात इतना है, तो हानि प्रतिशत यहाँ पे यानी निकालना है तो क्या हो जाएगा, ये सूत्र होता है, आप देखे भी होंगे, क्रय मूल्य माइनस विक्रय मूल्य और बटे में क्रय मूल्य और यहाँ पे इतना परसेंटेज, इसका आप मिलाएंगे तो आपका टोटल कितना कट कर आ जाएगा, यहाँ पे मान रखेंगे सबका तो यानी ट्वेंटी परसेंट आपका मिल जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं दिया गया है यानी दो संख्याओं में अनुपात इतना है, यदि प्रत्येक संख्या में इतना जोड़ा जाता है यानी तीन जोड़ा जाता है तो अनुपात इतना हो जाता है, तो संख्याओं का योगफल यहाँ पे ज्ञात करना है तो क्या हो जाएगा, यानी टू एक्स प्लस थ्री और बाई में three x plus three equal to कितना होता है, थ्री बाई फोर हो जाता है। तो इसको हल करेंगे तो हमारा आंसर कितना आ जाएगा, यानी फिफ्टीन आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर यानी बीस का राइट आंसर हो जाएगा। तो ये थे पचास सवाल। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।